नेक्स्ट क्वेश्चन 2015 का सवाल है। Question says the energy of the EM wave is of the order of 15 kilo electron volt, to which part of the spectrum does it belong? हमारे ऑप्शन है ultraviolet, x ray, gamma rays या फिर इंफ्रारेड रेज। नाउ बहुत ही सिंपल सवाल है, बेसिक्स यहाँ समझना। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे जो लैम्डा है, uh, जैसे हम लिखते हैं ई, उसको लिखते हैं हम एच सी बाय लैम्डा, तो इसको हम इस्तेमाल करके लैम्डा को लिख सकते हैं this will be equal to H C divided by E. और यहाँ पे हम इसको शॉर्ट मेथड यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं कैलकुलेशन अपनी बचाने के लिए, टाइम बचाने के लिए, जिसको हम कहते हैं वन टू फोर डबल ज़ीरो। और यहाँ पे आप एनर्जी को लिखेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो यहाँ जो एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दी हुई है, उसकी जो वैल्यू है अपनी वो पंद्रह किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ये जो वैल्यू आएगी आपकी एंगस्ट्रॉम में वैल्यू आएगी। नाउ इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे टेन टू द पावर थ्री का मतलब ये है ट्वेल्व पॉइंट फोर लिख सकते हैं, उसको जो फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो आपकी जो वैल्यू आएगी ट्वेल्व पॉइंट फोर को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट एट थ्री एंगस्ट्रॉम ये आपकी वैल्यू आई। नाउ अब हमें ये पता करना है कि ये लैम्डा आपका स्पेक्ट्रम में कहाँ बिलोंग करता है। मैं आपको स्पेक्ट्रम एक बार फिर रिवाइज करवाता हूँ। तो हम ये कहते हैं कि मान लीजिए आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है, क्लास में इसको ऐसे सिखाता हूँ कि ये मान लीजिए आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है और आपने क्या किया, एक रेडियो लिया, उस रेडियो को आपने माइक्रोवेव में रख दिया, वो आपका रेड हॉट हो जाएगा। ये करने के बाद, ये लिखने के बाद आपको काइंड ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम याद रह जाएगा। तो यह आपका रेड हॉट हुआ है, उससे पहले आपका इंफ्रारेड आएगा, इसके बाद आपका अल्ट्रावायलेट आता है और उसके बाद आपकी फिर गा एक्सरेज, गामा रेज और फिर यहाँ पे कॉस्मिक रेज आती हैं। जब हम यहाँ से यहाँ जाते हैं तो आपकी फ्रीक्वेंसी जो है वो बढ़ती है और लैम्डा आपकी वैल्यू कम होती है। रेड और वॉलेट जो है उसको हम यूजुअली ऐसा कहते हैं इजी कैलकुलेशन के लिए, आपका जो विजुअल रेंज है वो 8000 से 4000 एंगस्ट्रॉम के बीच में होता है। नाउ 8000 और 4000, क्योंकि यहाँ पे लैम्डा कम हो रहा है तो इसको हम लिखते हैं कि ये आपका 8000 एंगस्ट्रॉम होएगा और ये आपका 4000 एंगस्ट्रॉम होएगा वॉलेट। और ये जो आपकी एक्सरेज है, ये आपकी एक्सरेज जो रेंज होती है, एक्सरे की जो रेंज है, इसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, वो आपकी 100 एंगस्ट्रॉम से लेके इसको हम कहते हैं पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम के बीच में ये आपकी एक्सरेज की रेंज आती है। इसी को 100 से 1 के बीच में जो होती है और 1 से आपकी पॉइंट वन जो होती है, इसको आप कहते हैं ये सॉफ्ट एक्सरेज हैं या आपकी हार्ड एक्सरेज हैं। सॉफ्ट एक्सरेज हम यूज़ करते हैं अपने अलग अलग उसमें, जैसे एक्सरे किसी की हड्डी फ्रैक्चर हो गई तो उसके लिए हम यहाँ यूज़ करते हैं। इन वाले को हम केमोथेरेपी वगैरह उसमें यूज़ करते हैं 1 से पॉइंट वन के बीच में। नाउ ये जो आपकी लैम्डा आई है वो आपकी हार्ड एक्सरेज वाली रेंज में है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C X-rays would be the right answer for this question.